Good morning class 8 हम लोग भारत की खोच के अंतरगत पिसली कक्षा में हम लोग ने क्या पढ़ा? भगवत गीता आज हम लोग पढ़ेंगे प्राचीन भारत में जीवन और कर्म तो चलिए शुरू करते हैं बुद्ध के समय से पहले का वृतान्त हमें कहां मिलता है? जातक कथाओं में मिलता है इन जातक कथाओं का वर्तमान रूप बुद्ध के कुछ समय बाद का है जातक कथाओं में उस समय का वणन है जब भारत की दो प्रधान जातियों कौन को? द्रविडो और आरियों का क्या हो रहा था? अंतिम रूप में मेल हो रहा था कहा जा सकता है कि जातक पुरोहित या ब्राम्हन परंपरा पुरोहित या ब्राम्हन परंपरा तथा छत्रिय या शासक परंपरा के विरोध में लोग परंपरा का प्रतिनिधित करते हैं यानि ये जातक कता है कि इसका प्रदिरन्यत्य तो करती हैं, किस परंपरा का, इनके विरोध में उत्पर्नुए थी, किनके विरोध में, पुरोध या ब्राम्हण वर्ग या फिर छेत्रिय या शासक वर्ग के, ग्राम सभाएं एक सीमा तक स्वतंत्र थी यहीं कुछ हद तक वो स्वतंत्र थी आमदनी का मुख जरिया लगान था माना जाता था कि जमीन पर लगाया जाने वाला कर उत्पादन में राजा का हिस्सा है उसका भुकतान हमेशा तो नहीं पर अक्सर गल्ले या पैदावार की शकल में किया जाता था या कर उपज के छटे भाग के करीब होता था या सब्वता मुक्रूप से क्रिसी केंद्रिती और इसकी बुनियादी इकाई स्वशासित गाउं थे राजनितिक और आर्थिक धाचा इनी ग्राम समुदायों से बनाया जाता था इन्हें दस-दस और सौसो के समुखों में बाट दिया जाता था जातकों के वर्णन से एक खास तरह का विकास उभर कर सामने आता है यह विशेश दस्तकारिक से जुड़े लोगों की अलग बस्तियों और गाउं की स्थापना थी इस समय एक गाउं बढ़ियों का था जो बढ़ही का काम करते हैं तो बढ़हीयों का था एक गाउं लोहारों का था इस तरह और पेशों के लोगों के गाउं थे यह कारिक के अनुसार समुहों का विभाजन कर दिया गया था यह खास पेशेवर लोग, लोगों के गाउं आम तर पर शहर के पास बसे होते थे सहर में उनके विशेश उत्पादनों की खपत हो जाती थे जिनके उत्पादों की खपत कहा होती थी? शहरों में हो जाती थी और ये शहरों के आसपासी इनकी बस्तियां गाउं बसाय जाते थे और बदले में इन्हें जिन्दगी की दूसरी जरूरतों को पूरा करने का समान मिल जाता था ऐसा लगता है कि पूरा गाउं सहकारिता के उसूल पर काम करता था और बड़े ठेके लेता था शायद इस तरह अलहदा रहने और संगटित होने से जाती प्रथा का विकास और विस्तार हुआ होगा यहनि अगर हम कर सकते हैं तो इस तरह से लोग अलग अलग अपने समूहों में अपने कारे जो लोग काम करते थे जैसे बढ़ाईों का काम लोहारों का काम इत्यादी तो उस तरह से क्या हुआ होगा जाती प्रथा का विकास हुआ होगा जातकों के सौधागरों की समुद्री यातराओं के हवाले सुखे रास्तों से रेगिस्तान को पार करके भरोज के जो गुजरात में है तो भरोज के पश्रिमी बंद्रगाह के उत्तर में गांधार और मद्द एशिया का कार्मा जाय करते थे भरोज से जहाज बेविलोन के लिए फारस की खाड़ी को जाय करते थे नदियों के रास्ते बहुत यातायात होता था जातकों के अनुसार बेडे, बनारस, पटना, चमपा यनि भागलपूर और दूसरे स्थानों से समुद्र की ओर जाते थे और वहां से दक्षिनी भापू तक जाय करते थे यानि हम देखते हैं कि किस तरीके से व्यापार होता था उस समय का व्यापार किन-किन मारगों से होता था भारत में लिखने की प्रथा बहुत पुरानी है पाशान युग के मिट्टी के पुराने बरतनों पर ब्राम्वी लिपी के अक्षब मिलते हैं मोहन जोदरों में मिले शिला लेखो को अब पूरी तरह पढ़ा नहीं जा सका है अब तक पूरी तरह से पढ़ा नहीं जा सका है जो मोहन जोदरों के शिला लेख मिले हैं व्यपदाम्वी लेख जो पूरे भारत में मिले हैं निश्चित रूप से उस मूल लिपी में से हैं जिससे भारत में देवनागरी और अनलिपियों का विकास हुआ है आप लोगों ने जब भाषा अध्याय पढ़ाओगा उसमें आप लोगों ने ये लिपी अवस्य पढ़ाओगा अशोग के कुछ लेख ब्राम्य लिपी में है उत्तरपस्ची में मिलने वाले कुछ अनले खरोष्टि लिपी में भी उपलब्त होते हैं इसा पूर्व छठी या सात्वी सदापदी में पाणिनी ने संस्कृत भाषा में अपने प्रसिद्ध व्याकरण की रशना की उन्होंने अपने से पहले के व्याकरणों का उलेक किया उनके समय तक संस्कृत का रूप स्थिर ह हो चुका था और वह एक निरंतर विकाश्शिल साहित्त की भाषा बन चुकी थी पाणिनी आज भी संस्कृत व्याकरण पर आधारी माफ किजेगा व्याकरण पर अधिकारिक प्रमान माना जाता है हलाकि बाद में व्याकरणों में उनके कुछ जोड़ा भी है और उनकी व् व्याकरण पर आणिनी ने यूनानी लिपिका उल्लेक किया है इन में संकेत मिलता है और पूर्व दिशा में सिकंदर के आने के बहुत पहले भारत और यूनान के बीच किसी न किसी तरह का समपर्ण हो चुका है तो आज की कक्षा में इतना ही अगली कक्षा में हम लोग भागी का भाग पढ़ेंगे